नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपके पास Vi I या फिर वोडा का सिम है तो उसमें आप Binge All Night Data को कैसे यूज़ कर सकते हो, चलिए आज की इस वीडियो में इसी पर हम बात करेंगे। Because जब प्राइस हाइक हुआ था उसके बाद कुछ नियम को चेंज किया गया है। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड देखिए, तभी आपको यहाँ समझ में आने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों अगर आपके पास Vi का सिम है तो उसमें आप Binge All Night Data कैसे यूज़ कर सकते हो, because ये सेक्शन काफ़ी फ्री होता है और इसके अंतर्गत कोई भी लिमिट नहीं होता है। मतलब आप जितना चाहोगे उतना डाटा यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और इसके लिए आपको जो है कोई भी अलग से कॉस्ट नहीं देना होगा। मतलब आपके पास जो वर्तमान रिचार्ज है उसी के अंतर्गत आप इन सारे बेनिफिट को भी ले सकते हो। वैसे Vi और भी कई सारे बेनिफिट देती है, जैसे कि अगर हम बात करें तो वीकेंड डाटा रोल ओवर हो गया या फिर डिलाइट डाटा हो गया, उसके बाद आता है Binge All Night Data. तीनों सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Binge All Night Data कैसे यूज़ कर सकते हो काफ़ी अच्छे स्पीड के साथ। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे कि मेरे फ़ोन का यहाँ पर हॉटस्पॉट ऑन है और हॉटस्पॉट ऑन होने के साथ मैंने इससे एक फ़ोन को कनेक्ट करके रखा हूँ और मैंने कुछ डाटा यहाँ पर आप देख पा रहे टोटल यूज़ में ट्वेंटी टू जी बी के आसपास हो चुका है। इसमें से कुछ डाटा मैंने हॉटस्पॉट के थ्रू भी यूज़ किया है और यूज़ करने के बाद मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि अगर हम हॉटस्पॉट से यूज़ करेंगे तो Binge All Night Data में से कट होगा या फिर डेली डाटा में से कट होगा। Because आज संडे है तो संडे को मिलता है वीकेंड डाटा रोल ओवर। तो इसके अंतर्गत ये भी हम चेक कर लेंगे कि अगर हम कुछ इस तरीके से यूज़ करते हैं तो क्या वीकेंड डाटा रोल ओवर में से कट होगा या फिर किस तरीके से होगा, सभी को हम चेक कर लेंगे। तो आप यहाँ पर कुछ इस तरीके से देख पा रहे कि ट्वेंटी थ्री जी बी के आसपास में आज यूज़ हुआ है और इस मंथ में भी ट्वेंटी थ्री जी बी हुआ है। Because ये फ़ोन थोड़ा सा नया है और इसमें मैंने पहली बार सिम को लगाया हूँ और पहली बार सिम लगाने के साथ आप यहाँ पर देख पा रहे यहाँ पर वोल्ट भी इनेबल है और यहाँ पर आप देखिएगा तो यहाँ पर पता चल रहा है कि Vi L लिखा हुआ है, यानी मेरे फ़ोन में Vi का ही सिम लगा हुआ है। कोई अदर कंपनी ऐसा फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड कराती है, इसलिए आप यहाँ पर देख पाओगे कि ट्वेंटी टू जी बी अप्रॉक्स लगभग में ट्वेंटी थ्री जी बी के आसपास हो चुका है। और मैं अगर आपको Vi के एप्लीकेशन में चेक कराऊँ तो आप यहाँ पर कुछ इस तरीके से देख पाओगे कि मैंने यहाँ पर Vi का एप्लीकेशन खोला और Vi का एप्लीकेशन खोलने के बाद जो भी यहाँ पर डाटा है डेली डाटा का या फिर वीकेंड डाटा रोल ओवर का, सारा यहाँ पर बचा हुआ मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे कि पर डे डाटा जो मिलता है उसमें से three point three G B बचा हुआ है, because अभी जो टाइम है वो साढ़े सात बजे के आसपास का है। तो मैंने कुछ डाटा इसमें से भी यूज़ कर लिया हूँ। और नीचे में देखिएगा तो यहाँ पर nine point seven G B बचा हुआ है, जो कि है वीकेंड डाटा रोल ओवर। और यहाँ पर जो nine point seven G B है इसके बारे में मैंने आपको कल ही बताया था। तो यहाँ पर जो भी डाटा है मेरे अकाउंट में वो सारा यहाँ पर बचा हुआ है। इसके बावजूद भी मैंने Binge All Night Data के तहत ट्वेंटी थ्री जी बी के आसपास में यूज़ कर लिया हूँ। तो चलिए अब हम जानते हैं इसे यूज़ कैसे करना है या फिर क्या क्राइटेरिया है। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में टू नाइन नाइन या फिर इससे ऊपर का कोई भी रिचार्ज होना चाहिए, because पहले जो लिमिट था वो टू फोर्टी नाइन या फिर उससे ऊपर का था, लेकिन जब प्राइस हाइक हुआ तो उसके बाद कर दिया गया था कि अगर आप टू नाइन नाइन या फिर उससे ऊपर का कोई भी रिचार्ज कराते हो तब जाके आपको जो है Binge All Night Data का फैसिलिटी मिलने वाला है। तो उसी के तहत अगर आप रिचार्ज करेगा तो आपको यहाँ पर Binge All Night Data देखने को मिलेगा। अगर आपने इन क्राइटेरिया को फॉलो कर लिया, इसके बावजूद भी आपका डेली डाटा में से कट हो जाता है या फिर वीकेंड डाटा रोल ओवर में से कट हो जाता है, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। वैसे इस चीज़ का सोल्यूशन आपको जो है कस्टमर केयर से ही मिलेगा। मतलब अगर आप Binge All Night Data use करते हो, यानी बारह बजे से लेकर मॉर्निंग छह बजे तक यूज करते हो और इस दौरान अगर आपका डेली डाटा कट हो जाता है तो आपको सबसे पहले Vi का एप्लीकेशन अपडेट करना चाहिए और अपडेट करने के बाद भी कटा हुआ दिखा रहा है तो आपको जो है कंपनी से संपर्क करना चाहिए 198 पर। अगर आप इन सारे क्राइटेरिया को फॉलो करने के बाद अगर आपके अकाउंट से डेली डाटा में से कट हुआ है तो आपका जो डेली डाटा कट हुआ है वो रिकवर कर दिया जाएगा। कुछ इस तरीके से बेनिफिट वहाँ पर भी मिलता है। तो आप जो है कस्टमर केयर से संपर्क कर सकते हो अगर आपका डेली डाटा में से कट होता है तो। वैसे आप मुझे भी बता सकते हो, because आपने यहाँ पर सारा प्रूफ देख लिया कि मेरे यहाँ पर जो भी डाटा मिलता है वो सारा यहाँ पर बचा हुआ है, इवन पर डे डाटा बचा हुआ है, प्लस में वीकेंड डाटा मिलता है वो भी बचा हुआ है। इसके बावजूद भी मैंने Binge All Night Data के तहत ट्वेंटी थ्री जी बी के आसपास में यूज़ किया हूँ और अभी भी मुझे काफ़ी अच्छा यूज़ करना होगा, लगभग में ट्वेल्व जी बी के आसपास। तो आपने यहाँ पर कुछ इस तरीके से सारा प्रूफ को जान लिया, प्लस में ये भी जान लिया कि Binge All Night Data कैसे यूज़ करना है। तो बस आज की इस वीडियो में ही बताया था। उम्मीद करता हूँ आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। इसके बावजूद भी आपको प्रॉब्लम है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।